Hey guys, welcome to my new video. Now today my topic is types of collecting devices used in cement plant. Cement plant में मुख्य रूप से दो प्रकार के trash dust collectors ही यूच किये जाते हैं. No.1, bag house and electrostatic precipitator ESP. No.1, bag house. William Bath को dust collector का जनक वाना जाता है, इन्होंने 1921 में इसे डिजाइन किया. Fabric collector dust gases में से dust particles को filter कर वसे प्रिट करता है, जिसे commonly bag house कहा जाता है. They are the most efficient and cost effective types of dust collectors available and can achieve a collecting efficiency more than 99.9 for very fine particulates. Parts of bag house. No.1, bag filters, venturi assembly, tube plates, compressed air heater, blow pipe, housing and hopper, solenoid valves and GD screen, gas distribution screen. Material grinding के पस्चात निकली ही dirty gases को bag house में इंटर कराया जाता है. यहाँ पर numbers of bags लटके होते हैं, जिनमें नीचे से gas की पस्च कराया जाता है, जो dust particles होते हैं, वो bags में चपक जाते हैं, जिने solar head valves की सहायता से compressed air से clean कर लिया जाता है, clean air को खाहर निकाल दिया जाता है. माते हैं, जीचे सYouTube कर दोखे कर दोखे हैं, ईकर दोखे हैं, जanic जाता हैं. नमबर सेकेड़ एस्पी एस्पी यूज एलेक्ट्रस्टेटिक फोर्सेश तू सेपरेट डश्ट पार्टिकलेट्स फ्रॉम एग्जॉस्ट गैसे इस्पी में एमिटिंग प्लेट में हाई वोल्टेज करेंट सप्लाई दी जाती है जिससे डश्ट पार्टिकल्स आयोनाईज हो जाते हैं तथा कलेक्टिंग प्लेट्स को ग्राउंडेड रखा जाता है जिससे डश्ट पार्टिकलेट्स कलेक्टिंग प्लेट में चिपक जाते हैं एस्पी के में पार्ट्स दिखाए गए हैं वीडियो में कलिक प्लेट्स दिखाई जा रही है इनी में से डेस्ट को कलेक्ट किया जाता है इसके लिए इन प्लेट्स में उपर लगे हैमर के साहता से मटरेल को कलेक्ट करते है यह एमिटिंग प्लेट्स दिखाई जा रही है जो डस्ट पाइटिकल्स में आइनाइच करती है जिससे वे कलेक्टिंग प्लेट्स पर चिपक सके करते है जाएटिकल्स में आइनाइच करते है थानक्स वर वाचिंग एस वीडियो ले जाएच कमें थानक्स सब्सक्राई खरेको इनाइच क